नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with D K में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं हल का पुनर्बलन या फिर प्रबलन के सिद्धांत से संबंधित तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। यहाँ पर एक सीरीज स्टार्ट की थी जिसमें जो प्रमुख मनोवैज्ञानिक है उनसे संबंधित प्रश्न आपको देना थे, जिसमें अभी तक हम जिन पियाजे के साठ प्रश्न आपको दे चुके हैं, थार्नडाइक के पचास प्रश्न दे चुके हैं, स्किनर के सत्तर प्रश्न दे चुके हैं, फ्रायड के साठ प्रश्न दे चुके हैं और पावलाव के पैंतीस प्रश्न अभी तक आपको हम दे चुके हैं। अब यहाँ पर हल का जो पुनर्बलन का सिद्धांत है उनसे संबंधित आपको तीस प्रश्न मिलेंगे। यदि आपने इन वैज्ञानिकों के वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो एक प्लेलिस्ट बना के रखी है, उस पर जाकर आप इन सभी वीडियो को आसानी से देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर तीस प्रश्न मिलेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो इस वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है और अंत में हमें जरूर बताना है कि आज का जो वीडियो है वो आपको कैसा लगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, जितने भी ग्रुप है शेयर करना है और जो भी ये वीडियो देख रहे हैं सभी को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो आज का पहला प्रश्न है जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं, उनका जन्म कब, कहाँ और उनकी मृत्यु आ, कब हुई थी, कौन से सन में हुई थी, ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो पहला प्रश्न है C.L हल का जो जन्म है ये कब हुआ था? तो ये अठारह सौ चौरासी को हुआ था। देखिए दो प्रश्न क्यूज के तौर पर आपको लास्ट टाइम मिलेंगे और इन्हीं तीस प्रश्नों में उन दोनों प्रश्नों का आंसर छुपा हुआ है, तो ध्यान से सुनिएगा, दोनों प्रश्न के आंसर आपको लास्ट में देने हैं। तो पहले प्रश्न का आंसर होगा अठारह सौ चौरासी। C.L हल की मृत्यु कब हुई थी? तो इनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ बावन में। और ये कहाँ के निवासी थे, कहाँ के रहने वाले थे? तो ये अमेरिका यू एस ए के रहने वाले थे C L Hull. C L Hull ने कौन सा सिद्धांत दिया था? जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, ये पुनर्बलन का सिद्धांत, जिसे प्रबलन का सिद्धांत भी कहते हैं, और किन किन नाम से इनके सिद्धांत को जाना जाता है उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो आगे आपको प्रश्न मिलेगा। यहाँ पर अगला प्रश्न है कि जो सिद्धांत इन्होंने दिया था ये कब दिया था? C.L हल ने पुनर्बलन का सिद्धांत कब दिया था? तो ये दिया था उन्नीस सौ पंद्रह में। इन्होंने अपना प्रयोग किस पर किया था? तो इन्होंने जो अपना प्रयोग किया था वो चूहे पर भी किया था और बिल्ली पर भी अपना प्रयोग किया था। अब बात करते हैं कि जो इनका पुनर्बलन का सिद्धांत है इसको और अन्य किस नाम से जाना जाता है, इंपॉर्टेंट है, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो प्रॉपरली मैंने एक वीडियो बना के रखा है कि किन किन सिद्धांतों को और किन किन नामों से जाना जाता है, यदि वो भी देखना है तो आप देख सकते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं इनके कौन कौन से अन्य नाम हैं। तो इस सिद्धांत को प्रबलन के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, सबलीकरण के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, सतत अधिगम के सिद्धांत के नाम से, चालक न्यूनता के सिद्धांत के नाम से, जो कि स्किनर ने इसे सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत बताया है, चालक न्यूनता के सिद्धांत को आगे हम बात करेंगे। परिकल्पित निगमन सिद्धांत, उद्देश्य प्रवणता सिद्धांत, अंतर्नोद न्यूनता का सिद्धांत, यथार्थ अधिगम का सिद्धांत, क्रमबद्ध अधिगम का सिद्धांत, गणितीय सिद्धांत, जैविकी अनुकूलन सिद्धांत और S O R learning learning theory का सिद्धांत, इन सभी के नाम से इस सिद्धांत को जाना जाता है। तो स्क्रीनशॉट लीजिए ले लीजिएगा, जब आप फ्री रहो तो इन सिद्धांतों को एक बार पढ़ लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जरूरी नहीं कि सीधे सीधे आपसे पूछा जाए कि प्रबलन का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया। जो ये सिद्धांतों के नाम बताएं, इनसे संबंधित भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। तो अगला प्रश्न है हमारा, C.L हल का सिद्धांत किस सिद्धांत पर आधारित है? जो सिद्धांत है किस सिद्धांत पर आधारित है इनका सिद्धांत? तो यह थॉर्नडाइक व पावलोव के सिद्धांत पर आधारित है। हल का सिद्धांत किस पर बल देता है? तो याद रखिएगा इनका जो सिद्धांत है ये आवश्यकता पर बल देता है।
हल किस प्रकार के मनोवैज्ञानिक थे? तो ये व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक थे, इंपॉर्टेंट हैं, याद रखिएगा। हल की प्रमुख पुस्तक कौन सी? देखिए हल की जो प्रमुख पुस्तक है वो प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर है। इसी में इन्होंने जो अपना सिद्धांत है प्रबलन का सिद्धांत या फिर पुनर्बलन का सिद्धांत, इन्होंने इसी पुस्तक में जिक्र किया है। आगे हम बात करेंगे उसके बारे में। बारहवां प्रश्न है, पुनर्बलन के कितने प्रकार बताएं या फिर कितने प्रकार होते हैं? तो दो प्रकार होते हैं, कौन कौन से? धनात्मक पुनर्बलन और ऋणात्मक पुनर्बलन। सबलीकरण का सिद्धांत किसने दिया है? जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था किसी भी प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा जो सबलीकरण का सिद्धांत दिया था वो हल के द्वारा दिया गया था। सर्वप्रथम पुनर्बलन का प्रयोग किसने किया था? देखिए इंपोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। प्रयोग के बारे में पूछे तो आपका राइट आंसर स्किनर होगा, और इस सिद्धांत को किसके द्वारा दिया गया था तो वो हल होगा। याद रखिएगा सर्वप्रथम पुनर्बलन का प्रयोग स्किनर के द्वारा किया गया था और पुनर्बलन का जो सिद्धांत दिया है वो हल के द्वारा दिया गया था। हल के पुनर्बलन के सिद्धांत की प्रमुख विशेषता क्या है? यहाँ पर देखिए जो प्रमुख विशेषता है उन्हीं को लिया गया है। हल के पुनर्बलन के सिद्धांत की क्या विशेषता है आपके सामने है। इस सिद्धांत के आधार पर ही विभिन्न कक्षाओं के पाठ्यक्रम की विषय वस्तु का निर्माण किया जाता है। साथ में यह सिद्धांत प्रोत्साहन पर बल देता है, यह चालक के महत्व को स्पष्ट करता है, यह सकारात्मक पुनर्बलन पर भी बल देता है और यह सिद्धांत आवश्यकता के महत्व को स्पष्ट करता है, बालक को सीखने की अभिप्रेरणा देता है। यह सिद्धांत उच्च स्तर के लिए अधिक उपयोगी है। यह सिद्धांत वास्तविक जीवन से जोड़ने पर बल देता है, अभ्यास पर भी बल देता है, साथ में कृत्रिम प्रोत्साहन व पुरस्कार के प्रयोग पर भी यह सिद्धांत बल देता है। तो ये इसकी विशेषता हो गई। इसमें विशेष क्या है उसके बारे में भी आपको जानना चाहिए। देखिए इसमें विशेष क्या है, पाठ्यक्रम की विषय वस्तु का निर्माण हल के सिद्धांत के आधार पर किया जाता है, लेकिन पाठ्यक्रम का जो निर्माण किया जाता है वो गेस्टाल्ट थ्योरी पर आधारित होता है। याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। पाठ्यक्रम की जो विषय वस्तु का निर्माण होता है वो हल के सिद्धांत के आधार पर किया जाता है, जबकि जो पाठ्यक्रम का निर्माण होता है वो गेस्टाल्ट थ्योरी पर आधारित होता है। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ेंगे। यहाँ किसने कहा था कि अब तक अधिगम के जितने भी सिद्धांत आए हैं उसमें से हल का प्रबलन सिद्धांत सर्वश्रेष्ठ है, इंपोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा किसके द्वारा कहा गया है, स्किनर के द्वारा। हल का प्रबलन सिद्धांत को किस पुस्तक में प्रतिपादित किया है? जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं ये प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर है। हल का जो प्रबलन सिद्धांत को प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर पुस्तक में प्रतिपादित किया है।
सीखना आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया के द्वारा होता है, यहाँ कथन किसका है? तो याद रखिएगा यहाँ कथन किसके द्वारा दिया गया है? हल के द्वारा दिया गया कथन है। हल का पुनर्बलन सिद्धांत को स्किनर द्वारा कौन से सिद्धांत का नाम दिया है? जैसा कि मैंने आपको बताया था, चालक न्यूनता का सिद्धांत। हल का पुनर्बलन सिद्धांत को स्किनर द्वारा चालक न्यूनता के सिद्धांत का नाम दिया गया है। आवश्यकता की पूर्ति शब्द के लिए हल द्वारा कौन सा शब्द प्रयुक्त किया गया है? तो वो है आवश्यकता की कमी। हल ने कितने स्वयं सिद्ध मान्यताओं और प्रमेयों का प्रतिपादन किया है? इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, तो याद रखिएगा इन्होंने सत्रह स्वयं सिद्ध मान्यता और एक सौ तैंतीस प्रमेयों का प्रतिपादन किया है। किसके द्वारा? हल के द्वारा। कौन सा सिद्धांत पाठ्यक्रम बनाते समय विद्यार्थियों की आवश्यकता पर बल देता है? तो वह सिद्धांत है हल का पुनर्बलन का सिद्धांत। यहाँ पाठ्यक्रम बनाते समय विद्यार्थियों की आवश्यकता पर बल देता है। सतत अधिगम का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? जैसा कि मैंने आपको बताया था, किसी भी प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है, तो ये किसके द्वारा दिया गया है? हल के द्वारा दिया गया है सतत अधिगम का सिद्धांत। समस्या समाधान में लक्ष्य प्रवणता के संपत्ति को किसने प्रस्तावित किया था? तो ये किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया है? तो ये हल के द्वारा प्रस्तावित किया गया है। हल का सिद्धांत थॉर्नडाइक के समान प्रकृति का है, परंतु हल ने इसे नपे तुले शब्दों में प्रस्तुत किया है। इस प्रकार कटु आलोचना करने वाला मनोवैज्ञानिक कौन सा है? उसका नाम आपको बताना है, उसका नाम आपको याद रखना है। कौन सा नाम होगा? लेस्टर एडरसन। इंपोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है, हल के सीखने के सिद्धांत का अर्थ स्पष्ट करते हुए स्टोन्स ने लिखा है, क्या लिखा है? रिक्त स्थान आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया है। तो इनके द्वारा लिखा गया है सीखने का आधार आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया है। देखिए प्रश्न इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि हल के सीखने के सिद्धांत का अर्थ स्पष्ट करते हुए किसने लिखा है सीखने का आधार आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया है, तो ये किसके द्वारा लिखा गया है? स्टोन के द्वारा। याद रखिएगा, इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, अधिगम का उद्देश्य पूर्ण व्यवहारवाद सिद्धांत किसने दिया है? तो इसके बारे में आपको पता है किसके द्वारा दिया गया है, हल के द्वारा। इन्होंने एक सूत्र भी बताया है, सूत्र का भी प्रतिपादन किया है। वो कौन सा सूत्र है? B बराबर D इंटू एच। अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है B का मतलब होता है बिहेवियर यानी कि व्यवहार, D का मतलब होता है ड्राइवर यानी कि चालक, और H का मतलब होता है हैबिट यानी कि आदत। B बराबर D इंटू एच, ये आपको याद रखना है। विकल्प में आपको B बराबर D इंटू एच देखने को मिलेगा, ये आपको सिर्फ समझाया गया है बाकी का, तो याद रखिएगा हल ने D B बराबर D इंटू एच सूत्र का प्रतिपादन किया है। अंतिम प्रश्न, किसके अनुसार प्राणी किसी भी क्रिया को तभी सीखता है जब उसकी कोई आवश्यकता की पूर्ति होती है? यहाँ जो कथन कहा गया है या फिर किसके अनुसार कहा गया है, तो ये हल के द्वारा कहा गया कथन है। जैसा कि मैंने आपको बताया था आपको दो क्यूज देखने को मिलेंगे, तो पहला प्रश्न है आपको आंसर देना है पहले प्रश्न का कि इनमें से कौन सा सिद्धांत हल द्वारा नहीं दिया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हल का जो प्रबलन का सिद्धांत है या फिर पुनर्बलन का सिद्धांत है, इसको और किस किस नाम से जाना जाता है मैं आपको बता चुका हूं, तो आपको आ, उसके बारे में ध्यान होगा। तो यहाँ पर आप बताइएगा, पहला विकल्प सही होगा, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। चारों विकल्पों के माध्यम से आपको आ, आंसर देना है कि कौन सा hull ka shidhant नहीं है। दूसरा प्रश्न, क्लर्क हल के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सम्मिलित नहीं है? यहाँ पर नेगेटिव प्रश्न पूछा गया है। यदि जो मैंने आपको विशेषता बताई है, विशेष कार्य उसमें मैंने आपको बताया था, यदि आपने ध्यान से सुना होगा तो यहाँ पर आसानी से आप राइट आंसर लगा सकते हैं। तो क्यूज नंबर वन और क्यूज नंबर दो लिखकर आपको आंसर बताना है, जिस पे मैं लाइक करता हूँ वो समझ जाइएगा कि आपका आंसर सही, क्योंकि सभी के आंसर देना मुझे यहाँ पर मुश्किल होता है। तो जहाँ पर मैं लाइक कर दूंगा तो आप समझ जाइएगा कि आपका आंसर बिल्कुल सही है। तो आज का वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं, जल्द ही एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। जब तक के लिए धन्यवाद।